सभी आधरणिये मुख्यमंत्री गाण, केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी, गवर्नार्ण्स, लेटेनेंट गवर्नार्ण्स, आप सब को नवश्कार, अनलॉक वन को दो सप्ता हो रहे हैं, इस दोरान जो अनुभव आये हैं, उसकी समिक्षा, उन पर चर्चा, हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती हैं, आज की इस चर्चा में मुझे भी आप से काफी कुछ जानने का आफसर मिलेगा, ग्राउंड रियालिटी क्या है उसको समझने का आफसर मिलेगा, आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स आपके सुझाव देश को आगे की रिणलिटी बनाने में अवश्य मदद करेंगी, साथ योग किसी भी संकर से निपटने के लिए ताइमिंग का बहुत महत्व होता है, सही समय पर लिये गए फैसलों ने देश में कोरोना संकर्मन को नियंत्रित करने में बहुत मदद की है, बविश में जब कभी भारत की कोरोना के खिलाब लड़ाई का अध्यान होगा, तो ये दोर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दोरान हमने साथ मिलकर के काम किया, कोपरेटिव फर्डरिलिजम का सर्वोत्तम उधारन प्रस्तुत किया, साथियों जब करोना दुनिया के अनेग देशों में चर्चा का विशव ही नहीं बना था, तब भारत ने इस से निपटने के लिए तैयारियां शुरू कर दी थी, फैसले लेने शुरू कर दिये थी, हमने एक-एक भारतिय की जिन्दगी को बचाने के लिए दिन रात महनत की है, बीते हप्तों में हजारों की संख्या में हमारे भारतिय भाई भेन विदेश से अपने वतन वापिस लोटे हैं, बीते हप्तों में लाखों की संख्या में प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुँचे हैं, रेल, रोड, एर, सी, सारे मार्क करीब करीब अब खुल चुके हैं लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंख्या होने के बावजूद भारत में कोरोना, संक्रमान उस जैसा विनास्कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की है दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स, हेल्थ के जानकार, लोगडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुसाचन की आज भारी चर्चा हो रही है। आज भारत में रिकवरी रेट पचांस पतितत से उपर चला गया है। आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है जहां कोरोना संक्रमीत मरीजों का जीवन बच रहा है। कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है। हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहज करने देने वाली है। लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्य हो रही है। अब अनेक राज्यों के अनुभव आज आत्मविश्वास जगाते हैं कि भारत कोरोना के इस सग्गट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है। अपनी अर्थववस्ता को तेजी से सम्हाल सकता है। साथियों बीत्वे दो हपते के अनलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबक ये भी दिया है कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें, सारे दिशान दिर्दोशों को मानते रहें, तो करोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा। इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत जादा जोड़ देना अनिवारिया है, आवशक है। बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहर निकलने की अभी कलपना करना भी सही नहीं है। ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाक है, उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी। इसलिए दोगज की दूरी का हमारा मंत्र हो, दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो, सेनिटाइजर का इस्तिमाल हो, ये सभी बहुत गंबीरता से किये जाने चाहिए। खुद की सुरक्षा के लिए, परिवार की सुरक्षा के लिए, विशेशकर, गर के बच्चों और बुजर्गों की सुरक्षा के लिए ये बहुत जरूरी है। अब तक लगभग सारे ओफिसिस खुल चुके हैं। प्राइवेट सेक्टर में भी लोग ओफिस जाने लगे हैं। बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है। तो इस सारे उपाय ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे। थोड़ी सी भी लापरवाई, थोड़ी सी भी डिलाई, अनुशासन में कमी कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा। और इतने दिनों की जो तपस्या है उस पर पानी फिर जाएगा। हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम कोरोना को जितना रोग पाएंगे, उसका बढ़ना जितना रोग पाएंगे, उतना ही हमारी अर्थेववस्ता खुलेगी। हमारे दप्तर खुलेंगे, मार्केट खुलेंगे, ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे। साथियों, आने वाले दिनों में, अलग अलग राज्यों में, एकनोमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा, उससे मिले अनुभव, दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे। बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से, हमारी अर्थेववस्ता में, ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं, पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था, वो अब बढ़ना शुरू हुआ है। इस साल मई में, फर्टिलाइजर की सेल, बीते साल मई की अपेक्षा दो गुनी हुई है। इस बार, खरीब की बुगाई, बीते साल की अपेक्षा करीब, बारा-तेरा परसेंट जादा हुई है। टू विलर्स का प्रोडक्षन, लॉकडाउन से पहले के स्तर का करीब-करीब, सत्तर प्रतिशक तक पहुच चुका है। रिटेल में, डिजिटल पेमेंट भी, लॉकडाउन से पहले के स्तिती में पहुच चुका है। इतना ही नहीं माई में टोल करेक्शन में बढ़ोत्री होना एकोनोमिक एक्टिविटी में बृद्धी को दिखाता है लगातार तीन महिने तक एक्षपोर्ट में कमी के बाद जूर में एक्षपोर्ट फिर से बाउंस बैक करके पिछले साल के प्री कोविर पिरिड में पहुँच गया है यह तमाम संकेत है जो हमें प्रोट्साहित कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेडित कर रहे हैं साथियों आप एसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और एमेसेमीज का हिस्सा बहुत बड़ा है आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टरस के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं एमेसेमीज को सपोर्ड करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं समय बद्द तरीके से एमेसेमीज को बैंक से क्रेडित दिलाने का प्रयास हो रहा है सो करोड रुपिय तक के टर्न ओवर वाले उद्द्दोगों को बीस परसेंट अतिरिक क्रेडिट के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्द्दोगों को तेजी से क्रेडिट मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे लोगों को रोजगार दे पाएंगे सातियों हमारे यहाँ जो स्मॉलर फक्टरिज हैं उन्हें गाइडन्स की हैंडोल्डिंग की बड़ी ज़रूरत है मुझे पता है आपके नेत्रूतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है ट्रेड और इंडस्री अपनी पुरानी रफ्तार पकड़ सकें इसके लिए वेल्यू चेंज पर भी हमें मिलकर काम करना होगा राज्यों में जहां कहीं पर स्पैसिफिक एकनामिक एक्टिविटी पॉइंट्स है वहाँ 2400 घंटे काम हो शामानों की लोडिंग अल लोडिंग तेज़ी से हो एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानिय स्तर पर किसी तरह की दिक्कत न हो तो एकनोमिक एक्टिविटी और तेजी से बढ़ेगी साध्यों किसान के उत्पात की मार्केटिंग के खेतर में हाल में जो रिफॉर्म्स किये गए हैं उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा इससे किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण स्टोरेज के अभाव के कारण उनको जो नुक्सान होता था उसे भी हम कम पर कर पाएंगे जब किसान की आय बढ़ेगी तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्थिववस्ता की गती भी बढ़ेगी विशेशत तोर पर नौर्थीश और हमारे आदिवासी इलाकों में फार्मिंग और होटिकल्चर इसके लिए अनेक अवसर बनने वाले हैं और गेनिक प्रोडक्स हो बांबू प्रोडक्स हो दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो उनके लिए नए मार्केट का अदवार खुलने वाला है लोकल प्रोड़क्ट के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीती की गोशना की गई है उसका भी लाप हर राज्य को होगा इसके लिए जरूरी है कि हम हर ब्लॉक हर जीले में ऐसे प्रोड़क्ट की पहचान करें जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोड़क्ट हम देश और दुनिया के बाइजार में उतार सकते हैं साथ्यों बीते दिनों आत्मन दिरभर्द भारत अभियान के तहट जितनी भी गोशनाय की गई हैं वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है इस प्रिष्ट भूमी में कोरोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाब हैं जो तयारिया हैं वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुक हूँ और मुझे पका विश्वास है कि अनुभव के आधार पर आपकी जो बाते आएगी वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी मैं ग्रमंत्री जी से आग्र करता हूं कि वे आगे की चर्चा का संचालन करें